आज हमारे सेफटेक टेकनिकल एनलिसिस में आज हम लूपिन पे स्टड़ी करेंगो उससे पहले मैंने एक प्रिविएस वीडियो बनाया था लूपिन पे और उसमें यह 985 के हाई से बॉटम के रिट्रेस्मेंट के बैसिस पर मैंने यह टारगेट दिया था कि 912 का लेबल टूटेगा बजार में तो यह 62% रिट्रेस्ट कर सकता है 867 तक आ सकता है सेम चीज आपने इस चार्ड पर देखा होगा अभी डिशेट जो बॉटम बना है 24 को यह 851 के आसपास का लो बनाया और 861 के आसपास क्लोजिंग दिया तो एज फर माई गैन टाइम्स प्राइस एनालिसिस और जो पार टारगेट डेट था हमारा 24 सप्टेम्बर का था कि खक इस डेट को इसने बॉटम बनाया तो लूप इन पर जो भी मैं एनालिसिस करता हूं मैकसम में श्टोक इस थीओरी को फोलो करते हैं मैं लूप इन पर लगातार कंटेनू हाई लो हाई स्विंग लो स्विंग का सारा कंप्लीट हर हाई और लो का एनालिसिस मैंने के basis पे कौन से प्राइस से बाई करना है तो यह जो लो पॉइंट है 852 का वह हम पूट कर देंगे 24 सेप्टेंबर का डेट डालके 824 आइचली वीडियो को पूरा देखने की कोशिस किजिए और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करें और मेरा डिस्क्लेमर है कि इस वीडियो में जो भी मैं स्टेडी और इनालिसिस कर रहा हूं और यह जो कैसनल लेंग परपस से ना कि ट्रेडिंग परपस से ट्रेड क और 900 के ऊपर ही तेजी आने के चांसे जिसका पहला रेजिस्टेंस 912 तक आने के चांसे तो 912 तक पहला टार्गेट रेट्रेव कर सकता है तो आज का आज जो लग रहा है स्टोक पे 900 और 897 और 912 तक जाने की कोशिस करेगा क्लोजिंग बहुत ही अच्छा हुआ है तो इससे स्टोक में बॉटम आउट फॉर्मेशन हो सकता है 912 के बाद दुबारा से इसमें नीचे आए 880 के आसपास इसमें कॉंसलिडेशन होगा और फिर से 912 के लेवल के टूटते ही इसकी जो तेजी के चांसे जाए 933, 954 अगर उसके ऊपर निकलेगा तो प्रिवियस हाई को ब्रेक करते ही ये 1016 का होगा उस समय मैंने टारगेट दे रहा था नीचे का तो लोगों को लग रहा था कि 1000 के ऊपर जाएगा लेकिन अब ये 1000 के ऊपर जाने की त्यारी कर रहा है फिर भी मेरा इस मार्केट में जो भी है अप इसके बाद जब ये 912 के लेवल को ब्रेक करेगा तो सीधा ये स्टोग 958 और 958 के बाद इसका मेजर रेजिस्टेंस अभी रिसेंट जो हाई था 985 उसको ब्रेक करते ही हम 1015 के लेवल को टच कर सकते हैं तेरा हमारा लूपिन पे अनालिसिस अगर आपको वीडियो अच्छ लर्निंग पर पसे ना कि ट्रेडिंग पर पसे ओके बाद है अच्छ